दोस्तों ये वीडियो जुरूर देखना अगर आपको स्टेर केस के बारे में कुछ नहीं पता है तो आज की वीडियो फुल प्रेक्टिकल नॉलेज ओने वाल है फुल फ्री इंटर्शिप आप इसको बोल सकते हो क्योंकि वीडियो काफी लंबी है 40 मिनट की वीडियो है जिसमें आप सीखो गए कि स्टेर केस के बारे में सब कुछ स्टेर केस की शेटरिंग कैसे की जाती है नॉर्मल जो स्टेर केस रहती है पहले हम start करेंगे staircase की shattering दोनों type की कैसे की जाती है फुरा तरीका start से end तक बताएंगे फिर उसके बाद उसका design करेंगे उसके बाद उसकी quantity निकालेंगे उसके बाद उसके basic design facts निकालेंगे सब कुछ इस video में मिलेगा आपको बस video complete देखनी है वीडियो थोड़ी लंबी है लेकिन इससे अच्छी stair case पे वीडियो आपको पूरे youtube पे नहीं मिलेगी practically भी समझाया जाएगा theoretical भी समझाया तो आप complete वीडियो देखो उससे पहले प्लीज चैनल को subscribe कर लो bell icon दो लो practical knowledge civil side visit पे ही आपको मिलेगा कि सबसे पहले आप देख रहे हो यह मतलब डॉवेल में निकाल रहा हूं स्टेर की फ्लाइट के लिए तो इसमें डॉइग्राम भी मैंने दिखाई हुई है कि उसमें कैसे स्टील दिया गया क्योंकि डॉवेल्स जो हमारा स्टील जो फ्लाइट के लिए आ रहा है वो इसी वोल में से तो स्टार्टिंग से यहां हम उसका डॉवेल्स दाल देंगे फिर उसके बाद उसको बैंड कर देंगे और यहां फर लेंध मतलब रफ्रेंस लेकर हम जो हमारे पाली किस्ट्रिक्षम हुई उसे रफ्रेंस लेकर उसकी शट्रिंग कर रहे है कर दूड़ी ऊपर भाई नहीं बत्या है यह पाई यह जो फ्लाइट के लिए उसकी आपने यूश्ट की यह उसके श्के 100 नौण यह प्लेट्स हैं और निनक रहता कैसे है निए राफ्टर नीचे हम पर सपोट देदेंगे और उन पर फ्लाइट के लिए प्लेट्स कर देंगे यह होल प्रोसेस दिखाया है मैंने मतलब स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मतलब स्टार्टिंग में कैसे हम दो विल्स निकालते हैं उसका फ्लाइट का शटरिंग कैसे होता है इसके लिए राइजर के लिए उसका दिखाया है सब आगे कंटिन्यू वीडियो है मतलब जब एक बार दोनों पॉइंड मिल जाएं फ्लाइटे तब यूजाएक से यूजाएक की हल्प से हम उसको उपर निचे उसका लैवल मेंटेन कर सकते हैं और जो हमारी स्अंदो रहनि चैहिए मतलब दोनों के जो मतलब हमारी इस पर श्कुल हमारी इससी के बीट में हान की शुमें एक नेक्स वीडियो लाओंगा कि हम उसके स्भी कलाओ के इससे जो नेक्स वीडियो पसो जो बिडियो आएगी उस पर यही वीडियो होगे कि हम इस की स्लोप कैसे बैढ करते हैं एक बार मतलब फ्लाइट होगे इससे वाद हम इसके डॉवल पिछा निकाले होगे एस पर ड्रॉइंग हम उसको बैंड कर लेंगे बेंडिंग हो गे वार मतलब बैंड़ करके उसका बांद देंगे एक हमारा मतलब प्राइड का सरीय में बार जो हो गया अब भी उसके बाद क्या रहेगा जो हमारी स्टेयर का ट्रेड है त्रेड और राइजर का हम ब्लूप्रिंट शाप लेंगे मतलब हमारा बंड्सेटि-वन राइजर है और फ्लाइट को एड़ करके उर जो हमारा राइजर है उसको एड़ करके हम इसमें ब्लूप्रिंट बना लेंगे यह blueprint बनाएंगे क्यों यह आगे मैं आपको बताता हूँ क्योंकि जो हमारा top बार आएगा उसको fix करने के लिए हमें इसका blueprint बनाना रहेगा और यह help भी जो blueprint बनाया रहेगा इससे help भी होगी जो जब इसका shattering करेगा वो tread के लिए तो वो easily हो जाएगा तो इसका रहता है कि मतल देख लीजिए कि हम इससे कैसा procedure करते हैं वो सिर्फ पर इसमें देख लीजिए कि हमारे कितने 11 steps हैं तो वो उसी को शापता जाएगा मतलब step by step एक बार जब मतलब cd की blueprint डल गया उसके बाद हमारे यह आप यहां देख रहे हैं टॉप बार मतलब हम टॉप बार उस पे fix कर लेंगे और करेंगे कैसे जैसे हम देख रहे हैं हमने चौक से इसको ड्रा किया हुए फिर कि आपको मैं अच्छे से बता सकूँ जैसे ही हम आने इसको फिक्स करते जाएंगे टॉप बार को यह 30 कबर हमने चोड़ा हुए और टॉप बार आ जाएगा ठीक है 30-30 कबर हमने यहां छोड़ दिया और तुरू आउड यह उपर तक हम ऐसको ऐसे ही ले लेंगे इसका मैं दिखा देता हूँ होता कैसे हम दो क्या है इसका यह जो में देखो यह हमारा टॉब आर उसके लिए ट्रेड और राइसर के लिए तो यह हमारे यहां से यहां 320 और यह 450 मतलब GC साब से फ्लाइट की डेप्थ रहेगी और स्टेर और हाइट और उसकी ट्रेड की हाइट रहेगी एक बार मतलब यह हो जाए उससे बाद वो जो अपने व्यूप्रिंट लगाए होंगे उस पर हम शट्रिंग कर लेंगे कंक्रेटिंग के लिए step by step में दिखाते ही जाता हूं कि कैसे मतलब इसका प्रोसेस होता रहता है कि यह ऐसे तो आपको काम आएगा मतलब अगर फ्यूचर आपको डिजाइन करनी है जहां शट्रिंग करवानी है साइड इंगिनियर हो तो आपको यह सब पता होना चाहिए इसका प्रोसीजर क्या र नेक्स्ट आप एंड तक वीडियो देखिए इसका मतलब कैसे शट्रिंग करते हैं फिर उसके बाद इसका मतलब कैसे शेफ आता है और वैसे हमारे यह बबल्स के लिए यहां भी काम आएगा कि हमारी जो ट्रेट वो जो उसके ट्रेट के लिए शेटरिंग हो रही है वो पूरी मतलब लैवल है कि नहीं इसमें भी काम आएगा क्योंकि फिनिशिंग के बाद दिखे गए अगर थोड़ा भी मतलब अट्रेल की शट्रिंग उपर नीचे हो तो वो बाद में दिखती है तो समय नीचे को वोड़ संपायर नीचे के अब्रेंग एक के अब किया हो स्टाइ defenders अब्रेंग एक बाद में ओोस्ताफिटे के घुड़ना हो नीचे हो नीचे के या किधा है वुग बाउने है जञेजजब खाल, आष़ बाउम सेघाँ का का सーしま थे ला़क अच्डश, ज contemporaryurb hatten झाल पाले गॉवाव, उरक उब है, झाले टॉवाव, ताले कि अॉब है जर में एमarelकिम किसो तर्वा कि सब्सक्थी इसा है, तो उना सेटार है स्टार्ट से एंड तक स्टियर हम कैसे बनाते हैं और क्या बोलते उसकी स्टील डिटेल क्या रहेगी उसकी ड्रॉइंग में क्या क्या मेंचिन किया जाता है वो सब चीजे में बताऊंगा पहले आपको मैं साइट विजेट दिखाता हूँ पूरी स्टार्ट से एंड तक की शट्रिंग हम मतलब हो गई है हमारी शट्रिंग आप देख रहे हो सामने इसमें क्या क्या बेसिक चीजे हैं जो साइट इंजिनियर को करना है मतलब एक तो पाकी तो ड्रॉइंग के आपको स्क्राइट करवानी है यह तो हो गया फंडवो में लास्ट में ड्रॉइंग दिखाता हूँ दूसरी चीज आपको चेक क्या करना है और मतलब इसको सपोर्ड नीचे परवाइड कैसे करनी है कितने दिनवाद सीडी खोलनी है सब टोटल में सीडी के बारे में आज ब देखनी है तो यह हो गया मतलब बेसिक देखो और इसमें क्या आपका लेवल मैच होना चाहिए क्योंकि फिनिशिंग में जब आपका फ्लोरिंग होगा तो उसमें अगर थोड़ा ज़्यादा फरक होगा तो पूरा एफेक्ट कर सकता है पूरी सीडी पे तो इसका जो लेव के बाद वो थोड़े ऐसे इंकलेंट दिखेंगे तो वो काफी खराब होंगे और जब उसकी फ्लोरिंग होगी तो उसमें भी काफी ज़्यादा दिख्केत आईगी और जब इसके सपोर्ट प्रवाइड करनी है तो आपको हर 500 या 600 पर इसको इनकलेंट सपोर्ट प्रवाइ किया है हमने पहले आप देख लो कि हम कैसे वाटर लेवल इसका कर रहे हैं आगे मैं सब इसका बताऊंगा आपने स्टील कैसे बाइंडिंग करेंगे क्योंकि इसमें चिपिया आता है जो काफी टफ हो सकता है जब आप इसका बार्वेंडिंग शेडियूल करोगे तो आपक क्योंकि सीडी वर्क में थोड़ा डिफिकल्टी रहती है इसमें देख रहे हो आप इन्कलेंट सपोर्ड जो रहती है वैसे ही ठीक है यह यह यहां पर इसके बाद मैं दिखाता हूं आपको स्टील का कि स्टील इसका वाइंडिंग कैसे करते हैं तो पूरा प्रोसेस इसमें आप बताने वाला हूं तो सामने आप देख रहे हो स्टील बाइंडिंग जो इसका चिपी है यह देख रहे हो इसका में भी बार मेंडिंग शेडियूल लाऊंगा थोड़े दिनों में पहले आप थोड़ा बेसिक इसका देख लो इसका जो चिपी है रहता है और इसमें जो इसका steel detail में दिखाऊंगा लास्ट में पूरा कैसे किया जाता है वो सब में लास्ट में दिखाता हूं आपको पहले आपको मैं दिखा देता हूं इसका कैसे है मतलब कैसे हम चीपिया प्रवाइड करते हैं वो सब चीजिया आप एक बार देख लो अगर चीपिया में थोड़ा भी इसको बनाने में दिक्कत होगी तो यह मतलब वहां फिक्स होने में काफी दिक्कत हो जाती है तो इसको सीखना काफी इंपोर्टन्ट है तो इसका मैं वारवेंडिंग शेड्यूल लाऊंगा आप जरूर देखना और आपको काफी उसमें हल्फ मिलेगी तो यह हमारा हो गया है उसका इसका स्टील का में नीचे दिखा देता हूँ और उसके साथ ही इसकी साइड भी मार दी गए जो जिससे हमारा इसका राइजर बनेगा आप एक बार देखीजिए इस पर स्टेयर पर एक दो वीडियो मेरी है कि कॉंकरिन की क्वांटिटी कैसे निकालती है हमें स्लोप कितनी देनी होती है वो जाके आप डिजाइन देख सकती हो स्टेयर का बाकी इसमें हमारा बेसिक था कि कैसे हम थ्रू आउट स्टार्ट से एंड सीडी का होता है इदे को साइड मार दी इसका स्टील आपको दिख रहा होगा टॉप टॉप बॉटम जाली आप देख सकते हो एक बार मैं विजिट करवा देता हूं देखो शेट्रिंग आपको दिखरी होगी इसके बाद इसका हमारा कॉंक्रेटिंग हो जाएगा और इसको आपको प्रॉपर टैंड दिन क्यूरिंग करनी है और इसकी शेट्रिंग जो खुलेगी वह 21 दिन के बाद यह खुलनी है मतलम, मिनीमम आपको 21 दिन उसको रखना ही रखना है नीचे का part concreting हो चुक है आप उपर का part slab के साथ concreting होगा तो अभी में इसका drawing दिखाता हूछ, पहले आपको थोड़ा बारे में दिखा देता हूग ऊपर का part concreting के बाद कैसा elements सेड़ी दिखेगी हमारी तो आप देख सकते हो कॉंक्रेटिंग इसका हो गया इसके डोगल्स निकल गया नेक्स्ट स्टेप के लिए क्यूंकि इस स्लैब से उपर अभी सीडी जाएगी उसके लिए हमें इसी स्लैब में डोगल्स देने पड़ते हैं अभी में इसका ड्रेंग दिखा देता हूँ आपको तो ड्रेंग में स्टार्ट करें पहले तो आपको मतलब प्लान रहेगा अब वीडियो पॉस करके अच्छे से इसको देख सकते हो कि इसमें क्या-क्या चीजे मैंचिन किया बाकी में इसका बेसिक बताऊंगा कि कैसे-कैसे दिया रहता है देखो आपको अगर प्लान देखने में और आग तो यह इसका प्लान है इसमें section 3,4 और वह बाकी section काटी होई है उसमें section में दिखा देता हूँ क्या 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 है यह सामने आप जैसे landing की section देख रहे हैं इसमें two steps दिखा है जैसे आपने शटर्ण में भी दे नहीं है और जो लेप लंद्ध होगा जहां लेप आएगा वहां आपको उसको अच्छे से प्रॉपर वे से बैल्ड करना है उसके बाद यह आप कर सकते हो आप इसमें स्टील डेटेल देख सकते हो 10 का सरीया में बार है और हमारा जो डिस्ट्रिबूशन है वो 8 का आपको प्र नोट है जो इंट्रिव्यूज में भी कोशन पूछा जाता है तो मैं पहले बता दूं कि स्टेयर के स्लोप शुडवी विट्विन 25 डिग्री टू 45 डिग्री मतलब आपकी जो स्लोप होती है स्टेयर केस की वो 25 से 45 के बीची रखनी चाहिए मतलब क्यूंकि अगर जादा स् स्लिपेज का बाद में प्रॉब्लम आ सकता है तो जो हमारी स्लोप रहनी चाहिए वो कितनी रही है 25 से 45 तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है स्टेयर के उसकी कैल्कुलेट कैसे करते हैं स्लोप कितनी है अगर कोई भी ड्रोइंग है जहां आप घर पे सीडी बना रहे हो तो आप स्लोप एंगल कैसे निकाल होगे तो स्टार्ट करते हैं सब से पहले आप स्टेयर देख लो मैंने एक डाइग्रम बनाई है इसकी तो उसमें डिटेयल देख लो क्या दिये है जो हमारा राइजर है वो कितना सात इंच के लिए है मैंने 175 mm और जो हमारा ट्रेड है व आपको दे देंगे कि आपका राइजर इतना है ट्रेड इतना है तो बताओ अगर जो सीडी बनेगी इसकी स्लोप कितनी आएगी तो सिंपल सा फंटा एक फार्मुला है सिंपल सा स्लोप इकोल टू राइज डिवाइड बाई रं मतलब यह आगया आपका अभी हमें पता है अमें पता है कितना है तो स्लोप जो आप लोगे ना तो त fundamental ले लेना है मिलेगा इसको उसका है 10 करेंगे 0.58 तो हमारा कितना आया 30 डिगरी तो हमारी इस CD की स्लोब कितनी आय अगर आपका राइजर है 7 इंच का और 12 इंच का ट्रेड है तो आपकी स्लोब कितनी बन रही है 30 डिगरी और यह असे प्टेबल है मतलब 25 और 45 के बीच में आ रही है तो यह प्रफेक्ट है कितनी चोटी जगा पर आप अपनी सेडी बना सकते हो उसका फुल डिजाइन बताऊंगा कैसे आप मतलब इस वीडियो को देखने के बाद खुद आप अपनी सेडी बना सकते हो बीना किसी आर्किडेक्ट किसी एंजिनियर के सब में बेसिक बताऊंगा मीनिमम जगा कितनी जोब सकते हैं तो मीनिमम स्पेस रिकॉइड फास स्टेर केस कोई भी स्टेर केस बनानी आज मैं पूरा आपको बताने वाला हूं कैसा बहुत मज़ा आने वाला है इस टॉपिक में पढ़के आपको क्योंकि इस टॉपिक के बाद आप खुद अपनी सेडी बिना सकते हो ना किसी आर्किटेक की जुरूरत है मिस्टरी को खुद समझा सकते हो ठीक है तो स्टार्ट करते हैं पहले होता है राइजर चलो मैं आपको बताते हैं टपा जो हमारा बनता है जैसे हमारी कुछ सेडी दिखती है जब बन जाती है तो जो राइजर होता है इस ही हम राइजर बो तो उसको चणने में दिकत नहीं होगे, जितने चोटा होगे, उतना सही होगा, और ट्रेड की बात करें, हम ट्रेड इसे बोलते हैं, ये वाला हिस्सा, ये, ये, तो इसको रखते हैं, दस इंसे बारा इंच, तो ये भी जितना फूट आ जाएगा, आपका पाउं आ जाएगा आपका गरकी शत्की मतलब जो हाइट रखी जाती है, बेसलिएग कलेक भी दस फूट तो होती होती ही, रखनी ही रखनी है आपको या तीन मीटर बोलो तो दस फुट हमने रखा कि हमारा जो ग्राउंड है, फ्लोर है वहाँ से शत की हाइड कितनी है दस फुट इतना क्लेर हो गया, दस फुट हो गया फिर आपको देखो, आपको डॉग लेग मनानी है, डॉग लेग यह हो गई मतलब जिसमें ऐसे चड़े लेंडिंग आई, फिर इदर चड़े, डॉग लेग बीच में जगा बच गई तो एक होती है सीधी सीधी मतलब सीधी आपने देखे होगी दुकानों बुकानों पे, सीधी रहती है ऐसे वो तो सिंपल उसको कोई, क्योंकि वो अच्छी मनी दिखती है और वो तो सिंपल डिजाइन हो जाएगी यह देख लोगे वो तो खुद कर लोगे तो इसको करने के लिए क्या है सबसे पहले हमें लेंडिंग देनी पड़ती है यह तो आगे आपको ऐसे वी आइडिया हो जाएगा दूसरा स्टैप क्या करने है आपको यह पहला स्टैप हो गया दूसरा स्टैप क्या करने है आपको नमबर आप स्टैप निकालने है कि हमारे स्टैप कितने होगे इसमें आपको क्या करने है देखो जो आपकी height हो की ना 10 foot हमारी height है 10, divide पाए कितने का riser आप दे रहे हो ये वाला, ये riser जैसे मैंने ये riser होता हमारा ये riser कितने का दे रहे हो तो मैंने बता है 6 से 8 होता है तो हम दे देते हैं 6 मैंने बोला 6 इंज देते हैं तो इसको डिवाइड कर लेना 12 से क्यों? इसको हम फूट में कंवर्ड कर लेंगे तो हमारा निकलाएगा कि 20 स्टेप हमें लगेंगे मतलब 10 डिवाइड बाइड भाइड भाइड भाइगा गुच आपका ठीक है तो इसको डिवाइड करेंगे हम इससे तो आजाएगे 20 डिवाइड हमें स्टेप देने है तो कितना हो गया? एक राइजर एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नो, दस ठीक है? 10 डिवाइड हमारे होगे क्लियर? मतलब 10 डिवाइड हमें होगे क्योंकि क्या करना है? 20 राइजर हमारे टोटल आ रहे है 10 लेंडिंग तक दे दो, 10 उपर दे दो, हमारा बराबर जगा हो जाएगी तो 20 डिवाइड होगे, फिर राइजर होगे हमारे 20 ट्रेड कितना होगे? ट्रेड हमेशा ये वाला ये, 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 मतलब ये जो ऐसे यहां पर पहुंब आएगा आपका वो एक नग हमेशा कम होता है, किसे राइजर से तो कर देना है 20 माइनिस एक होगे, 19 नग हमारे ट्रेड आगे इधर तक पहुंच के ट्रेड होगे आपको, अभी यहां से यहां हो गया, अभी क्लेर करना है हमें कि, हाइट तो हमें ये, निकल गया हमारा अभी हमें करना है, अगर मैं इसका प्लान देखूँ तो हमारे सीडी कुछ ऐसे देखी, ये बूर जाओ वैल्यू, ये मत देखो अभी ठीक है, तो इसको क्या करना है, दस राइजन हमारे ऐसे आएंगे, लेंडिंग तक, तो 10 और ट्रेड कितनी आएंगी, मैंने कहा, ट्रेड आती है, ये कम राइजन में से, तो 10 माइनिस बानना होगे, 9, 9 हमारे यहां पर होंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, इसको मल्टिप्लाइ करना है, आपको 10 से, क्यों 10 से करना है, क्योंकि हमारा जो हम ट्रेड ले रहे हैं, वो कितना लिया, 10 से 12 होता है, मैंने 10 तो 10, तो हो गया, clear हो गया, 9, 9, फिर क्या करना है, 9 इंट्यू 10, वो आए, 90 हमारा, 90 उसको डिवाइड कर देना है, 12 से, क्योंक ये प्रोसेस किया, क्योंकि हमारी इधर कितनी सिढ़िया है, इसको प्लान कुछ ऐसा दिखेगा, यहां तक हमारी है 10, 10 टपे से और उसमें ट्रेड कितने आएंगे, 9 तो 9 को हम मल्टिप्लाई करेंगे किस से इधर, इसका कितना हमारा, 10 सिंच, 9 इंटू 10 हो गया 90, उसको डिवाइड करते हैं, फूट में करने के लिए साथ फूट पाँच, इधर, फिर आती है हम यहां चड़गे, यहां से चड़ए यह लेंडिंग, यह उपर आजाएगा यहां से चड़ए, फिर आती है फिर, फिर हम इस तरफ आते हैं तो यह भी हमारे 3 फूट हो गई, यह 3 है, यह 3 हो गई बाकी टपे हमारे इधर भी 10 थे, तो यह भी हमारा हो गया कितना, यहां से लेके, 7.5 फूट क्लिर, यह हो गया, बीच में आपको इसको जगह रख देंगे यह 4 इंच आपकी जगह इसमें होनी होनी चाहिए, मतलब सुवा में हम आपको रखना ही रखना है तो इन दोनों को प्लस करते हैं, 7.5 प्लस 3 कितना हो गया, 10.5 ठीक है फिर, इसको प्लस करते हैं, यह एरिया, 3 फूट यह था, हमने यह रख है और इसकी विर्थ, यह विर्थ, तीन फूट ले लो, मिनिमंमाम, तीन फूट आपको रखनी ही, वाकी इससे ज़ादा ही होनी चाहिए तीन फूट से कभी भी कमनी करनी है, तीन फूट यह था, तो तीन प्लस तीन छे, प्लस 4, तो गो इसको लिख दिया, 6.4 इंच अभी क्या करना है इसको हमने square feet में इसका area निकालना है minimum area तो यह जो inch में इसको convert करना है foot में तो उसको 12 से multiply करनेंगे इसको सिर्फ इसको inch वाले को तो 10 ऐसे ही आ जाएगा 5 divided 12 हो गया 10.41 6 ऐसे ही आ जाएगा 4 को divide करेंगे 0.33 इन दोनों को multiply किया तो हमारा आ गया 65.89 65.89 square feet आपको minimum जगा चाहिए इस ऐसी cd को गुमाने में मतलब यहां से चड़ेंगे ऐसे गुम के सीधा शत पर बाकी इधर एक भीम आ जाएगा लैंडिंग के नीचे और दो कॉलम आ जाएगे तो यह था मतलब basic design था अगर आप कुछ पता भी नहीं है न मतलब इसको देख के आपको idea हो गया होगा कि कैसे आपको cd provide करनी है आपको कितना area चाहिए 65.89 यह आपका area होगा अगर आप cd कहीं भी बिढ़ा सकते हो तो इसको करने के लिए गया था basic step थे पहले हाफ में landing दे देनी है बाकी step निकाल देने टोटल केतने आएगे आधे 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 लेंडिंग तक दे देने आधे आधे उपर दे देने है तो उसके बाद आपको यही process फालो करके आपको पता चल जाएगा यह area कितना है फिर य हमें हो गया कि हमारा अगर दस वाए पांच फूट दस फूट पांच इंच का जगा यह शे फूट चार इंच इतनी जगा में आपकी सेड़ी अच्छे से बैठ जाएगी अपनी residential गर्गी तो आज में काफी important topic लेके आया हूँ सामने आप staircase देख रहे हुमारी इसमें कितना concrete लगेगा मतलब इसमें कितना cement लगेगा कितनी sand लगेगी कितना aggregate लगेगा उसके बारे में सब में theoretical पार्ट आपको पूरा बताऊंगा कि start sand तक हम कैसे निकालते हैं आप easily इसका quantity का estimate निकाल देते हैं और volume निकालना में सिखा दूँगा क्यूंकि काफी मुश्किल होता है volume निकालना stair का तो वह भी मैं सिखा दूँगा तो topic स्टार्ट करता हूं में तो पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हमारा यह article आपको उसमें हमारी civil side visit.com में आपको मिल जाएगा वहां अच्छे से बढ़ सकते हो तो topic जैसे मैंने साइट पे दिखाए तो आ कितने लगने वाल है अग्रिगेट कितने लगने वाल है उसमें मैं आज आपको बताऊंगा तो एक example मैंने लिए है देखो तीन मीटर हाइट है हमारी उसकी और जो राइसर हमारा कितने है 125 mm का राइसर है 300 हमारा tread है और उसकी मतलब जो base slab की length कितनी है 7.450 यह आप दी भी होत है उससे भी निकल जाएगी तो हमारी base slab की length कितनी है 1200 तो यह हमारी steer कि आप देख लो एक बार जो मैंने side पे दिखाई वही steer है उसकी मैंने example लिए है तो start करता हूं तो सबसे पहले क्या करना है number of riser मतलब आपको height मिली है तो आपने पता करना है कि आपको कितने मतलब riser आने वाले हैं तो इसमें total height कितनी है हमारे 3 meter और riser की कितनी है 125 तो आप इसको divide करोगे तो आपका कितना आ जाएगा 24 नगापके आ जाएगे 24 नगापके riser आने वाले है तो सबसे पहले क्या करना है अगर कभी कभार क्या होता है इसकी length नहीं होती है तो कैसे निकाल लोगे आपको पता है riser भी पता है trade भी पता है तो riser तो easily आप ये निकाल सकते हो ठीक है ये निकल गई तो आप उसकी मतलब total कितने नगे हमारे उसमें multiply करके आपको उसकी length मिल जाएगी तो इसमें कैसे निकालते है riser हमारे 125 trade कितने हमारे 300 तो hypotenuse निकालके ये value हमें मिल जाएग तो दोनों को hypotenuse लगा के हमारा कितना है 324 mm हमारा ये आया ठीक है तो number आप कितने हैं उनसे multiply करता होगे 24 है तो 24 है तो आपको ये length मिल जाएगी ये length किसलिए चाहिए मैं आगे आपको बताता हूँ तो अब भी क्या करना है सबसे पहले हमने निकालना है एक step का volume मतलब एक step में कितना concrete जाएगा वो निकालना है तो वो कैसे निकालनेंगे हमारा क्या था ऐसे है मतलब एक पूरा ये rectangle बन गया rectangle नहीं है half है मतलब तो इसको half कर देंगे मतलब triangle के formula तो आपको सबको पता ही होगा area 1 by 2 into जो हमारा riser tread और base slab जो base slab हमारी कितनी थी उसकी 1200 तो इससे हम एक एक टपपे का हमारा निकल गया कितना है 0.020m cube उसमें एक टपपे में जाहेगा तो total कितने हमारे 24 size है 24 into जो हमारा 1 के लिए है तो total हमारे उसमें कितने जाहेगा जो हमारे टपा होगा 24 टपे में कितना हमारा जा रहा है 0.8 M3 उसमें जा रहा है तो अभी निकाल देते हैं उसका निकालते हैं base slab का तो base slab कितनी है length उसकी कितनी है 7.4 जैसे दिखाई और उसकी वो कितनी थी 11 1.1 और उसकी base slab की thickness कितनी है 200 mm तो यह हमें मिला हुए तो कितना है उनको सबको multiply गए 1.6 M3 हमारा उसमें जा रहा है यह हो गया तो total कितना concrete हमारा उसमें जा रहा है 0.8 plus 1.6 M3 2.10 M3 हमारा stair में जा रहा है अभी निकाल लें हमारा cement कितना लगेगा तो total quantity है हमारी 2.10 इसको हम dry state में कर लेंगे यह हमारा wet quantity आएगी wet में इतना जाएगा dry state में करने के लिए क्या करते है 1.54 उसमें multiply करते है कुछ लोग बोलते हैं safety factor यह safety factor कुछ नहीं होता है यह हमारा जो किया है हमारा wet volume को अगर dry में करेंगे तो कैसे निकालेंगे 1.5 ratio 3 लिया हुए मैं ठीक है तो 1 यह आगे हमारा यह मैंने काफी वीडियो एस पर डाल चुआ है यहाँ भी पिता देंगे 1 ही यह आगया और जो dry volume था वो आगया और टोटल कर देंगे जो आपको grade यूज कर रहे है 1 plus 1.5 plus 3 तो कितना दोनों को multiply करके कितना यहBon yeah points 85 mq हमारा उसमें cement जा रहे है तो इसमें bags में क्योंकि bag में ठाथा है हमारा तो क्या करेंगे points 85 उसको density से उसकी density होती है यह हमारी cement की उससे multiply करेंगे हमारा उसमें kg मे आजाग उसको divide करेंगे पचास से पचास से क्यों करते हैं हमारे 50 kg का बैग आता है तो हमारे 17 बैग सीमें टो स्टीडी को कम्पलीट करने में लगेंगे ठीक है बैग निकल गे अभी सैंड कितनी लगेगी सैंड कैसे निकालेंगे 1.5 इंटो टो ड्राइवालिम होगा वो डिवाइड वाइड जो तोटल होता है हमारा ग्रेड का तो यह simple है, इससे आप estimate में निकाल सकते हो, कि आपका कितना SNAD का जो rate चल रहा है, उसका लगा लो, और जो aggregate का इतना लगा रहा है, लेवर चार्ज लगा लो, एक मिस्तरी लगा लो, चार्ज लेवर लगा लो, तो इससे easily आप यह निकाल सकते हो, तो आपको CD को cast करने में total कि यह simple funday रहते हैं, मतलब जो आपको side पे easily खड़े-खड़े आप उसका estimation कर सकते हो, तो आज का topic जो है काफी important है, मतलब यह design पे है, जो हम मतलब अगर आपको stair का design करने है, या घर पे कोई stair बनवा रहे हो आप, तो अगर इस video को देख लोगे, आप easily खुद से ही, मतलब जो आपकी stair रहे ही, उसको design कर सकते हो, मतलब commercial यह हो रहेगी, हाँ residential जो भी आपकी रहेगी, आप easily इससे थोड़ा design expects है, मतलब जो आपको चीजे मद्दे नजर रखके CD को बनाना है, तो वो चीजे मैं आज बताऊंगा, कि मतलब आपकी total bits कितनी होनी चाहिए, clear bits minimum कितनी होनी चाहिए, आपका minimum riser कितना होना चाहिए, आपका ठीक है, तो उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा, तो चलो आज का हम topic start करते हैं, तो चैनल को subscribe करना जिरूर मत बूलना, ठीक है, तो सबसे पहले topic हमारा staircase requirement and design aspects, तो उसमें आज हम क्या क्या देखेंगे main, और भी बताऊंगा कि जो interviews में question पूछे जाते हैं, वो भी मैं आपको बता दूँगा, तो सबसे पहले हम start करते है minimum width, मैं minimum width सब की बताऊंगा, जो hospital की buildings रहेंगी, यह घर की building है, जहां दो स्टोरी का घर है, तो उसमें कितना width आपको रखना है minimum, वो मैं आपको बताऊंगा, तो 1200, मतलब लगबग अभी देखा होगा, अगर मैं 1200 यहां 1200 रखते हैं, लेकिन minimum आपकी कितनी 1 meter रहनी चाहिए, residential building जो आपकी होती है, जूसरा आपकी residential hotel building, मतलब अगर hotel का कोई building है, hotel तो उसमें minimum कितनी अपनी, आपकी 1500 mm होनी चाहिए, मतलब width उसकी, city की, width यह आपकी, मतलब यह जो आपकी width रहेगी, यह आपकी 1 meter यहां 1500 होनी चाहिए, जो हमारी assembly building रहेगी, auditorium होगे, theaters होगे, cinemas होगे, इसमें 2 meter आपकी city होनी चाहिए, और educational building होगे, जो हमारे colleges रहते हैं, यहां universities है, उनमें आपकी minimum कितनी, 1.5 1500 mm होनी चाहिए, आपके institute होगे, जहां कोचिंग सें इसमें रश वाले area, उसमें आपका width ज्यादा रहेगी, क्योंकि exit और entering में, emergency में ज्यादा need होती है, तो अगले हमारा all other बंदलों बाकी buildings रहेगी, building, उसमें कितना रहेगा हमारा 1500 mm आपको रखनी रखनी है, तो next में आपको बिताता हूं, next है हमारा, जो हमारा two story घर होगा, आपने देखा होगा, घर पे हमारी कहीं कबार तो देखा होगा, 600 mm भी रखी होती है, लेकिन वो गलत है, 600 mm से आपको 750 mm से ज्यादा width रखनी, रखनी, अगर दो story का घर है, तो आपको 750 उसमें देनी देनी है, अब यह आगे हमारा minimum tread हमें कितना दिन है, अगर residential building आपकी, तो 250 mm का आपको वहां tread देना ही पड़ेगा, यह आगे हमारा, ऐसे रहेगे हमारी CD, ठीक है, यह आगे हमारा tread, तो अगर residential building minimum कितना होगा आपका 250 mm, और maximum कितना और इसमें, अगर मतलब बाकी जो building रहेगे, आपको 300 में देना ही देना है, ठीक है, यह दो चीज़ें आगे, अब आगे हमारा maximum riser, हमारा maximum riser कितना होना चाहिए, तो maximum riser shall be 190 mm for residential building, अगर residential building आपके कितना होना चाहिए, 190 mm और 150 for other buildings, यह Indian standard के हिसाब से है, जो भी मैं values बता रहे हुए, जो अब सब code में दी हुई है, लेकिन उसी में आपको section उठा के बताए, आप easily देख सकते हैं, कि इंटरि minimum, आपके 12 riser होना चाहिए, कि CV flight में, तो 12 से जादा हो गया, तो वो नहीं चलेगा, और आपको slope मेंने काफी वीडियो में बताते आ रहा हूँ, जो हमारी CD की slope रहेगी, जो मतलब यह ऐसे, अगर CD हमारी बाइचंस ऐसे है, तो यह जो slope इसमें रहेगी, कितनी रहेगी, 25 degree to 45 degree ही आपकी slope होनी चाहिए, जादा slope नहीं होगी, ठीक है, और 12 riser आप दे सकते हो एक flight में, और minimum head, मतलब अगर यह जैसे, हमारी CD है, और minimum मतलब यह लेंडिंग है, हमारी, minimum head कितना हमारा होना चाहिए, 2.2 meter हमारा head रहना ही चाहिए, यह चीज़ें जो आपको आज मैंने ब बना रहे हो, तो उसमें यह आपके काफी काम आएंगी, thank you friends, चैनल को subscribe कर लो, क्योंकि next videos काफी important आने वाली हैं